प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीन दिवसीय अमेरिका दौरे पर हैं। इस दौरान उनके साथ कई सीनियर अफसर भी हैं, लेकिन इस महत्वपूर्ण दौरे में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल नहीं गए हैं। इसी पर कई सवाल खड़े होने लगे हैं कि क्या कारण है कि पीएम मोदी के साथ अजीत डोभाल नहीं गए हैं। काफी सवालों के बीच अब यह भी सामने आ गया है कि पीएम मोदी जब अमेरिका गए तो जम्मू कश्मीर को लेकर डोभाल बना रहे थे बड़ा प्लान। तो क्या है केंद्र सरकार का जम्मू कश्मीर को लेकर प्लान और डोभाल का अमेरिका ना जाने का कारण? चलिए सब कुछ आपको विस्तार से बताते हैं आज की स्पेशल स्टोरी में। नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV और मैं हूं आपके साथ पारुल त्रिपाठी। अमेरिका क्यों नहीं गए अजीत डोभाल? अमेरिका को डोभाल ने दिया करारा जवाब। जम्मू कश्मीर के लिए केंद्र का बड़ा प्लान। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीन दिवसीय अमेरिका दौरे पर हैं। इस दौरान उनके साथ कई सीनियर अफसर भी हैं। पीएम ने कई देशों के प्रमुखों से द्विपक्षीय बातचीत भी की है, लेकिन इस बार पीएम के साथ राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल कहीं नजर नहीं आ रहे हैं। उनके पीएम के साथ ना होने को लेकर तमाम तरह की अटकलें भी लगाई जा रही थी, लेकिन अब इसकी असल वजह सामने आई है। भारत सरकार से जुड़े सीनियर अधिकारियों के अनुसार एनएसए अजीत डोभाल किसी अंतर्राष्ट्रीय दबाव या किसी और वजह से नहीं, बल्कि जम्मू कश्मीर में चल रहे चुनाव और अन्य घरेलू मुद्दों से उत्पन्न सुरक्षा स्थिति से निपटने के लिए भारत में ही रुके हुए हैं। अफसरों ने उन अटकलों को खारिज कर दिया कि डोभाल न्यूयॉर्क की एक अदालत की ओर से जारी किए गए समन के कारण पीएम के साथ इस यात्रा पर जाने से बाहर हो गए हैं। दरअसल खालिस्तानी कार्यकर्ता और सिख फॉर जस्टिस के संस्थापक गुरपतवंत सिंह Pannu की ओर से दायर एक दीवानी मुकदमे के जवाब में ये समन अजीत डोभाल को भेजा गया था। इसके अलावा मोदी सरकार के खिलाफ अभियान चलाने वाले समूहों के सिख कार्यकर्ताओं के बीच एक बैठक भी पिछले दिनों हुई थी, जिससे ये सवाल उठा कि क्या अमेरिकी सरकार नई दिल्ली को तीखा संदेश भेज रही है। वहीं भारतीय विदेश मंत्रालय ने Pannu की ओर से दायर मुकदमे को पूरी तरह से अनुचित और निराधार बताया था।
विदेश सचिव ने उच्च स्तरीय जांच की कही थी बात।
विदेश सचिव विक्रम मिस्री ने इस मामले में कहा था कि सरकार Pannu के खिलाफ कथित हत्या की साजिश को लेकर अमेरिकी न्याय विभाग की ओर से लगाए गए आरोपों पर उच्च स्तरीय जांच जारी रखे हुए है। उन्होंने बताया कि 2002 के गुजरात मुस्लिम विरोधी हिंसा को लेकर अमेरिका ने नरेंद्र मोदी के पीएम बनने से पहले कई समन जारी किए थे, लेकिन उन्होंने सभी समन निरस्त कर दिए क्योंकि अमेरिकी विदेश विभाग ने सेवारत अधिकारियों और गणमान्य व्यक्तियों के लिए प्रतिरक्षा का आह्वान किया था। आपको बता दें कि अमेरिका के एक कोर्ट ने मंगलवार को खालिस्तानी आतंकी गुरपतवंत सिंह Pannu की हत्या की साजिश के मामले में भारत सरकार को समन भेजा। इस समन में भारत के एनएसए अजीत डोभाल, पूर्व RAW chief Samant Goel, RAW agent Vikram Yadav और बिजनेसमैन निखिल गुप्ता का नाम भी शामिल है। अमेरिकी कोर्ट ने 21 दिन में इस समन का जवाब देने के लिए कहा है। Pannu ने अमेरिकी की एक जिला अदालत अपनी हत्या की साजिश को लेकर मुकदमा दर्ज कराया है। पिछले साल अमेरिका ने आरोप लगाया था कि न्यूयॉर्क में Pannu पर जानलेवा हमले की साजिश रची गई थी, इसमें भारत का हाथ था। इस साजिश को नाकाम कर दिया गया। समन के जवाब में 19 अगस्त को विदेश मंत्रालय ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि ये समन पूरी तरह से गलत है। विदेश सचिव विक्रम मिस्री ने कहा कि जब ये मामला हमारे सामने आया तो हमने एक्शन लिया। इस मामले में उच्च स्तरीय कमेटी भी बनाई गई है।
जून में अमेरिकी सरकार ने मांगा था जवाब।
अमेरिका ने 26 जून को खालिस्तानी आतंकी गुरपतवंत सिंह Pannu के खिलाफ हत्या की कोशिश के मामले में भारत से जवाबदेही मांगी थी। अमेरिकी सरकार के उप विदेश मंत्री कर्ट कैम्पबेल ने कहा था कि हमने सीधे भारत सरकार के सामने इस मुद्दे को उठाया है। साथ ही जांच समिति से भी रिपोर्ट मांगी थी। दरअसल Pannu की हत्या की साजिश रचने के आरोप में भारतीय नागरिक निखिल गुप्ता को 30 जून 2023 को चेक रिपब्लिक पुलिस ने गिरफ्तार किया था। 14 जून 2024 को निखिल को अमेरिका प्रत्यर्पित कर दिया गया था। अमेरिकी एजेंसियों के मुताबिक ये प्लानिंग पीएम मोदी के अमेरिका दौरे के वक्त की गई थी। हालांकि इसकी जानकारी 22 नवंबर को दी गई थी।
Pannu को मारने के लिए दिए थे तिरासी लाख रुपए।
चार्जशीट में भारतीय नागरिक निखिल गुप्ता पर Pannu की हत्या की साजिश का आरोप है। इसमें लिखा है कि भारत के एक पूर्व सीआरपीएफ अफसर ने उसे Pannu की हत्या की प्लानिंग करने को कहा था। निखिल ने एक व्यक्ति के साथ काम करने के बदले तिरासी लाख रुपए देने की डील की थी। इसके बाद इस साल अप्रैल में अमेरिकी मीडिया वॉशिंगटन पोस्ट ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया कि Pannu की हत्या की साजिश के पीछे रॉ का हाथ था। रिपोर्ट के मुताबिक Pannu की हत्या की पूरी प्लानिंग रॉ के एक सीनियर अधिकारी विक्रम यादव ने की थी। उसने एक हिट टीम को काम पर रखा था। यादव ने Pannu के बारे में भारतीय एजेंट निखिल गुप्ता को जानकारी भेजी, जिसमें उसके न्यूयॉर्क में होने के बारे में पता चला था। इसके बाद निखिल गुप्ता ने Pannu को मारने के लिए एक एजेंट से संपर्क किया। हालांकि प्लानिंग सफल होने से पहले ही निखिल गुप्ता को गिरफ्तार कर लिया गया था।
ये मामला सरकारों के बीच कैसे आया?
एक मीडिया रिपोर्ट के अनुसार मामला एक अमेरिकी नागरिक की हत्या की साजिश का था। हत्या की साजिश का आरोप भारत में बैठे अधिकारी पर था। इस कारण अमेरिकी अफसरों ने ये बात अपने आला अफसरों को बताई। भारत के सामने पहली बार ये मामला 5-6 अगस्त को सऊदी अरब के जेद्दा में उठा था, जब रूस यूक्रेन मामले में बैठक हो रही थी। उस समय अमेरिकी एनएसए जैक सुलिवन ने भारत के एनएसए अजीत डोभाल से अलग से इस हत्या की साजिश पर बात की थी। डोभाल ने सुलिवन से दो टूक कहा था कि ऐसे बात नहीं बनेगी, भारत इस पर तभी जांच कर सकता है जब कोई सबूत और डिटेल हो। अगर ये सब नहीं है तो ये सब बकवास है। अब इसी के साथ आपको बता देते हैं कि पीएम मोदी तो अमेरिका दौरे पर हैं, लेकिन किस तरह उनके पीछे से अमित शाह और डोभाल ने जम्मू कश्मीर चुनाव में बड़े खुलासे किए हैं।
फारूकी जम्मू कश्मीर में आतंकवाद लाए।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जम्मू कश्मीर के दौरे पर गए थे। वहां उन्होंने मेंढर, थाना मंडी, रजौरी, अखनूर और पुंछ के सुरनकोट में पांच चुनावी रैलियां की थी। मेंढर में उन्होंने कहा कि 90 के दशक में फारूक की मेहरबानी से आतंकवाद आया, तब यहां बहुत गोलेबारी होती थी क्योंकि यहां के आका पाकिस्तान से डरते थे। अब पाकिस्तान नरेंद्र मोदी से डरता है। पाकिस्तान की हिम्मत नहीं है कि वो गोलाबारी करे। अगर गोलाबारी की तो मोदी गोली का जवाब गोले से देंगे। ये चुनाव जम्मू कश्मीर में तीन परिवारों का शासन खत्म करने वाला चुनाव है। तीनों परिवारों ने पूरे जम्मू कश्मीर में 90 के दशक से 2014 तक दहशतगर्दी फैलाई। चालीस हजार युवा मारे गए थे। शाह का ये पांच दिन में दूसरा दौरा था। इससे पहले 16 सितंबर को उन्होंने पाडर, नागसेनी, किश्तवाड़ा और रामबन में जनसभा की थी। उन्होंने कहा था कि राहुल गांधी मोहब्बत की दुकान की बात करते हैं लेकिन आतंक का फरमान देते हैं। राहुल कहते हैं कि पाकिस्तान के साथ बात करो, जब तक पाकिस्तान आतंक बंद नहीं करेगा तब तक पाकिस्तान के साथ कोई बातचीत नहीं होगी। साथ ही कहा कि आजादी से अब तक जम्मू कश्मीर में दो झंडे और दो संविधान थे, जिन्हें हटाने के लिए श्याम प्रसाद मुखर्जी ने बलिदान दिया था। 5 अगस्त 2019 को पीएम मोदी ने धारा 370 को खत्म किया और जम्मू कश्मीर भारत का हिस्सा बन गया। अब आपको जम्मू कश्मीर में हो रहे चुनावों से जुड़ी कुछ बड़ी बातें भी बता देते हैं।
जम्मू कश्मीर में वोटिंग पर अपडेट।
जम्मू कश्मीर की 26 सीटों पर सेकेंड फेज में 25 सितंबर को वोट डाले जाएंगे। इनमें 15 सीटें कश्मीर की हैं जबकि 11 सीटें जम्मू की हैं। इस फेज में सबसे कड़ा मुकाबला गांदरबल सीट पर होने की उम्मीद है। यहां से जम्मू कश्मीर के पूर्व सीएम उमर अब्दुल्ला चुनाव लड़ रहे हैं। इसके साथ ही श्री माता वैष्णो देवी विधानसभा सीट पर भी कांटे की टक्कर हो सकती है। वहीं एक्सपर्ट्स का मानना है कि जम्मू की जिन 11 सीटों पर वोटिंग होनी है वहां डेमोग्राफी एनसी, कांग्रेस और पीडीपी जैसी घाटी की पार्टियों के पक्ष में जाती है। मुस्लिम आबादी ज्यादा होने के चलते वहां बीजेपी के लिए चैलेंज होगा। वहीं आपको बता दें कि जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव के पहले चरण में इकसठ दशमलव तीन आठ फीसदी मतदान हुआ। 2014 के 10 सालों के बाद 18 सितंबर को केंद्र शासित प्रदेश की 24 सीटों पर मतदान हुआ था। मतदान पूरी तरह से शांतिपूर्ण रहा था, लेकिन जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव के पहले चरण में मतदान प्रतिशत 2014 के चुनाव के बराबर नहीं रहा। बता दें कि साल 2014 में जम्मू कश्मीर राज्य था, लेकिन अब केंद्र शासित प्रदेश है। 10 साल के अंतराल के बाद हुए पहले विधानसभा चुनाव में पिछले मतदान रिकॉर्ड टूटने की उम्मीद थी। इसके बजाय 2014 के मतदान की तुलना में कई विधानसभा क्षेत्रों में मतदान प्रतिशत में कमी आई है। जम्मू कश्मीर की सुरक्षा स्थिति में सुधार, अलगाववादी समूह द्वारा चुनाव बहिष्कार का आह्वान नहीं किया जाना और जमात इस्लामी द्वारा भागीदारी से मतदान के प्रतिशत में इजाफा का अनुमान लाया जा रहा था। अब जम्मू कश्मीर में कौन सत्ता में आएगा ये तो वक्त बताएगा। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए capital TV.